Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो BPSC TRE 3 का नोटिस अभी जारू, जारी हुआ है। एक तरफ जहाँ पे दूसरे खास करके यूपी में आचार संहिता के नाम पे कोई नोटिफिकेशन नहीं निकल रहा है, ना तो यूपी ट्रिपल एस सी का, ना तो नया शिक्षा आयोग। वहीं पर बीपीएससी का काम आप देख सकते हो कितने फास्ट से हो रहा है और अभी आचार संहिता लगा हुआ है, फिर भी इन्होंने टीआरई 3 से रिलेटेड ये अपडेट जारी किया है। तो मैंने सोचा कि नोटिस के साथ ही वीडियो बनाते हैं, स्क्रीन पे दिखेगा तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो छोटी सी वीडियो है बट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर आपकी एग्जाम डेट, साथ में परीक्षा केंद्र और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, उससे रिलेटेड ये अपडेट है। यहाँ पर आप देख सकते हो, ये देखिए जिला अधिकारी, सभी जिला पदाधिकारी को जो है ये लेटर लिखा गया है। विषय है कि शिक्षा विभाग और अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता पुनर्परीक्षा टीआरई 3 जो कि री एग्जाम होना है 1 से 5, यहाँ पर आप देखिए 1 से 5, 6 से 8, 9 से 10, 11 से 12 हेतु आवासन उपलब्ध कराने के संबंध में। मतलब कि स्टूडेंट्स, क्योंकि आपको पता है कि बहुत सारे लोग होंगे जो कि दूर दूर से भी होंगे, तो उनके रहने की जो है फैसिलिटी से रिलेटेड है आप सभी का, ठीक है। और यहाँ पर और भी चीज़ें आप देखिए, उपयुक्त विषय संदर्भ में निर्देशानुसार कहना है कि उक्त पुनर्परीक्षा का आयोजन दिनांक 10 एवं 11 को संभावित है। तो आपकी जितने भी परीक्षाएं, इतना मान के चले कि 1 से 5 और 6 से 8 का पेपर 10 को हो जाएगा और 9 से 10, 11 से 12 का पेपर 11 को होगा। तो आप अपनी प्रिपरेशन करना, बहुत सारे स्टूडेंट्स को वहाँ पे रुकना भी होगा, तो इस वजह से ये लोग आवासन मतलब रुकने की जो है फैसिलिटी से रिलेटेड भी है। तो ये डेट तो कंफर्म हो चुकी है, तो 10 को हो जाएगा 1 से 5, 6 से 8 का, और 11 को होगा 9 से 10 और 11 से 12 का, ठीक है। और सामान्य प्रशासन विभाग, विभाग बिहार जिला स्तर पर संबंधित जिला पदाधिकारी आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं के लिए संयोजक नियुक्त हैं। उक्त परीक्षा में लगभग 3.5 लाख जो है उम्मीदवार सम्मिलित होंगे। इन परीक्षार्थियों के लिए जिला स्तर पर परीक्षा केंद्र की आवश्यकता है। यदि जिला स्थित परीक्षा केंद्रों से आवासन पूर्ण नहीं हो पाता है तो अपने जिला अंतर्गत अनुमंडल से भी आवासन की व्यवस्था की जा सकती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 3.5 लाख अभ्यर्थी शामिल होने वाले हैं और इन परीक्षार्थियों को जिला स्तर पर जो है आपको पता है कि परीक्षा केंद्र की आवश्यकता है, ठीक है, क्योंकि आपके जो एग्जाम होंगे वो ऑब्वियस ही बात है कि जिला स्तर पर ही परीक्षा केंद्र में होंगे। और यदि जिला स्थित परीक्षा केंद्रों से आवासन पूर्ण नहीं हो पाता है, मान लीजिए वहां से रहने की चीज़ें नहीं मिल पाती हैं, तो फिर जिला अंतर्गत अनुमंडल से भी रहने की जो है व्यवस्था किया जाएगा। उक्त परीक्षा हेतु जिला अंतर्गत प्रतिष्ठित शिक्षण संस्थानों का चयन परीक्षा केंद्रों के लिए किया जाए। ये आपके एक एग्जाम जो है सेंटर से रिलेटेड एक अपडेट है बहुत बड़ी, कि आपका जो परीक्षा है तो जो अच्छे, जो प्रतिष्ठित जो कोचिंग संस्थान है ना, उनका चयन किया जाएगा आपके एग्जाम सेंटर के लिए। आपकी परीक्षा वहां भी हो सकती है, जिसमें जो है बाउंड्री होगा, प्रकाश, पानी, बेंच, डेस्क, शौचालय सभी की फैसिलिटी होगी और साथ ही सभी परीक्षा केंद्र में आवागमन आने जाने की फैसिलिटी। क्योंकि आप जानते हैं कि पिछली बार भी कुछ ऐसे सेंटर मिले थे जहां पर जो है अराजकता देखने को मिली थी, नकल वगैरह, तो इसीलिए ये लोग देख रहे हैं कि कोई अच्छा प्रतिष्ठित शिक्षण संस्थान होंगे उसको भी हम सेंटर बनाएंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो आयोग के मापदंड के अनुरूप सरकारी एवं निजी प्रतिष्ठित शिक्षण संस्थानों का चयन कर, मतलब निजी महाविद्यालयों को छोड़कर चेकलिस्ट के आलोक में संतुष्ट करते हुए आवासन उपलब्ध कराने की कृपा की जाए। परीक्षार्थियों के लिए सुविधापूर्वक बैठने हेतु लगभग दो वर्ग मीटर परीक्षार्थियों का स्थान जो है निर्धारित हो और अतः अनुरोध है कि अपने जिला अंतर्गत आयोग द्वारा वांछित आवासन के अनुसार अवस्थित सरकारी एवं प्रतिष्ठित निजी क्षेत्र के शिक्षण संस्थानों का चयन कर उक्त परीक्षा को शांतिपूर्ण, सुव्यवस्थित एवं कदाचार रहित संचालन हेतु परीक्षा केंद्रों का चयन किया जाए, ठीक है ना। तो ये हो गया एक्सीलेंट, वेरी गुड, गुड। इसकी ग्रेडिंग करते हुए आवासन की सूची जो है तीन मई तक उपलब्ध करानी है, जिससे कि उक्त परीक्षा का आयोजन समय किया जा सके। आप देखिए ये परीक्षा की इनकी तैयारी भी स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। ये लो आवासन हो गया, परीक्षा आपका एग्जाम सेंटर से रिलेटेड कि आपका जो प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थान है ये अपनी पूरी तैयारी अच्छे से कर रहे हैं, तो आप भी अपनी तैयारी करें। बस एक चीज़ का लगता है बस बुरा कि यूपी में क्यों नहीं हो सकता है भाई, जब बिहार में हो सकता है, आचार संहिता में तैयारी हो सकती है, सब कुछ ऑफिशियल नोटिस निकल सकता है, तो यूपी में क्यों नहीं हो सकता है, ठीक है। तो चलिए चलिए खैर आप लोग जितने भी देख रहे हैं ये याद रखिएगा कि एक से पाँच, छः से आठ का पेपर दस को है और नौ से दस, ग्यारह से बारह का ग्यारह को है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching. और क्लास हुई है पाँच बजे, वो क्लास जरूर देखना, लास्ट में आपको मिल जाएगा। Thanks for watching.